पैसा बचाना मतलब पैसा कमाना दोस्तों। Hello everyone, I am faizan msu, आप सभी का स्वागत है दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर दोस्तों। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट किस तरह से किया जाए। दोस्तों आज के टाइम में पैसा बचाना सबसे बड़ी बात है दोस्तों। जब तक आप पैसा बचाते हैं तब तक आप फ्यूचर में कमाते हैं दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, ये मेरा बात को याद रखें, जब तक आप पैसा बचाते हैं तो आप फ्यूचर में कमाते हैं दोस्तों। क्योंकि आज के टाइम में आपको फाइनेंशियल फ्री होना है तो आपको सबसे पहला फर्स्ट है अपने खर्चों के ऊपर कंट्रोल करना होगा दोस्तों, जिसके लिए आपको सबसे पहले कंट्रोल एक बजट प्लानिंग करना होगा। प्लानिंग करने के बाद उसमें से आपको पैसा सेविंग करना होगा, उसके बाद अपने खर्चों पर कंट्रोल करना होगा। तो आज मैं इसी टॉपिक पर बात करने वाला हूँ, तो इसे आप लास्ट तक देखिए, ये वीडियो आपके लिए बहुत प्रॉफिटेबल होने वाला। कुछ ऐसे टिप्स बताऊंगा जिससे आप इन्हें फॉलो करके अपना सेविंग स्टार्ट कर सकते हैं और फ्यूचर के लिए आपके लिए बेटर हो सकता है। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं दोस्तों। तो दोस्तों मैं आज आपको कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टिप्स बताने वाला हूँ जिसे आप ध्यान से सुनें। फर्स्ट है कि आप अपने बजट का प्लानिंग करें। सेकंड है कि आप उस बजट के हिसाब से चलें। थर्ड है कि आप जितना से हो सके उतना बचत करने का कोशिश करें। और फोर्थ आपका ये है गाइस कि आप इमरजेंसी के लिए, मतलब कोई ऐसा मतलब ज़रूरी टाइम मतलब इमरजेंसी आ गया उसके लिए भी फ़ंड इकट्ठा करके सेविंग अलग रखें। उसके बाद दोस्तों आपको पैसा का प्रोसेस देखना होगा, मतलब कहने का मतलब कि किस तरह से गति बढ़ रहा है पैसा का। उसके बाद आपने एक कहावत तो सुना ही होगा गाइस कि बूंद बूंद से सागर बढ़ता है। उसी तरह आप सेविंग करने का जब आप आदत डाल लेते हैं दोस्तों, तो इससे क्या होता है कि आपको एक लत लग जाता है, जिसकी वजह से आप जब सेविंग करना स्टार्ट होता है तो कुछ ही सालों के अंदर आपको अच्छा रिजल्ट मिलता है दोस्तों। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि अभी से, आज ही से आप सेविंग करने का आदत डाल ले दोस्तों, क्योंकि ये इतना अच्छा हैबिट है जो आपके लिए फ्यूचर में बहुत बेटर साबित होने वाला है। और मैं एक और बात कहना चाहता हूँ कि आज के टाइम में दोस्तों अगर आप सेविंग कर रहे हैं दोस्तों, तो मैं आपको बोलूँगा कि अब आप इन्वेस्टमेंट का ऊपर फोकस करें, क्योंकि सेविंग को इस तरह से रखने से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि उसे सही जगह पर लगाने से और भी फ्यूचर में आपको वो पाँच गुना, दस गुना, तीस गुना से भी ज़्यादा रिटर्न आपको दे सकता है। तो इसीलिए आपको इन्वेस्टमेंट पर भी ध्यान देना है, जिसमें आप म्यूचुअल फंड, स्टॉक में, रियल एस्टेट में, गोल्ड, सिल्वर, किसी चीज़ में भी पैसा आप लगा सकते हैं, जिससे आपका पैसा का ग्रोथ होगा दोस्तों। जब पैसा का ग्रोथ होगा तो दोस्तों आपका ग्रोथ होगा, जब आपका ग्रोथ होगा तो आपका फ्यूचर का ग्रोथ होगा दोस्तों। तो इन चीज़ों को आज का टाइम में ध्यान देना दोस्तों। अगर आपको सक्सेसफुल बिजनेसमैन या सक्सेसफुल या फाइनेंशियल फ्री होना है दोस्तों, तो आज के टाइम में सेविंग डाल करना स्टार्ट कर दो। अगर आप सेविंग करते हो दोस्तों तो इन्वेस्टमेंट के ऊपर ज़्यादा ध्यान दो, stock market, real estate, gold, silver के ऊपर आप ध्यान दे सकते हैं, जिससे आपको बहुत ही प्रॉफिटेबल होने वाला है। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। Thank you for watching my video. अल्लाह हाफिज़, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के ऊपर दोस्तों।